हाय दोस्तों, आज हम आपको दिखाने वाले हैं कि हमारा जो Front Load Washing Machine है उसमें अगर बियरिंग या ड्राम में कुछ खराबी आए, ठीक है, मशीन अगर नॉइस कर रहा है उसकी वजह से अगर मेरे को ड्राम या बियरिंग चेंज करना पड़ रहा है तो उस केस में हम कैसे उसको चेंज करें, ठीक है। लेकिन फर्स्ट हमको चेक मतलब कंफर्म होना है कि जो साउंड जो आ रहा है वो बियरिंग से ही आ रहा है, ठीक है। तो उसके लिए मशीन को चलाने के बाद आप आगे प्रोसेस में हम बताएंगे कैसे चेक करना है कि ड्राम में या बियरिंग में ही कोई रुकावट मतलब कोई प्रॉब्लम है कि नहीं। तो accordingly you have to change drum और बियरिंग, ठीक है। तो कैसे हमको ड्राम को खोलेंगे या बियरिंग को कैसे खोलेंगे और फिर बियरिंग को कैसे साफ करेंगे, दोबारा फिट करेंगे, तो वो चीज़ हम आपको आगे दिखाने वाले हैं, ठीक है। तो आइए देखते हैं। लेकिन फर्स्ट हमको देखना है कि मशीन में साउंड कैसा है, कैसे हम कंफर्म करेंगे कि ये बियरिंग का ही साउंड है, और आगे में भी है प्रोसेस करने के बाद लास्ट में फिर हम देखेंगे कि हमारा प्रॉब्लम कैसे सॉल्व होगी, ठीक है। ओके, चलिए आगे देखते हैं। फर्स्ट मशीन को हम चलाएंगे और चलाने के बाद हम देखेंगे कि साउंड मेरा कहाँ से आ रहा है, बियरिंग से आ रहा है या ड्रम से आ रहा है, तो अकॉर्डिंगली हमको प्रोसेस करना है, ठीक है। तो हमको कंफर्म है, करना है कि साउंड जो है वो अंदर से ही आ रहा है, मतलब बियरिंग हो या ड्रम से आ रहा है। उसके बाद हम क्या करेंगे, ड्रम को धीरे धीरे हाथ से घुमाएंगे और ये समझने की कोशिश करेंगे कि साउंड जो है वो मेरा बियरिंग से आ रहा है। अगर we belt होगा तो उस केस में हम we belt को हटा के कंफर्म कर लेंगे साउंड मेरा मोटर से है या बियरिंग से है। ये कंफर्म करना ज़रूरी है। अगर डीडी मोटर है उस केस में हम पंद्रह नंबर गोटी का रैचेट रेंच यूज़ करेंगे और उसमें हथौड़ी से एंटी क्लॉक घूमेगा और थोड़ा हथौड़ी से उसको टॉर्क देना है तभी वो खुलेगा, दबा के नहीं खोलेंगे। तो रोटर जो है, ये रोटर को फर्स्ट हमको निकालना है, बोल्ट निकाल के। रोटर निकालने के बाद हमको क्या करना है, स्टार्टर जो है उसको खोलना है। यहाँ पे चारों नट लगा होगा, ये चारों नट को हम दस नंबर गोटी से खोलेंगे। और स्टा-, स्टार्टर जो है, स्टेटर जो है, स्टेटर को निकालने के टाइम हमको ध्यान में रखना है कि उसका वायर जो है टूट ना जाए, उसका क्लिप जो है वो भी कौन सा क्लिप कहाँ पे लगा हुआ है उसका हम पिक्चर ले लेंगे या हमको मार्क करके रखना है कौन सा कलर का क्लिप कहाँ पे लिखा है, वहाँ पे भी लिखा है, लेकिन हमको ये चीज़ ध्यान में रखना है। उसके बाद हम धीरे धीरे टॉप कवर और जो फ्रंट कवर है इसको धीरे धीरे हम एक के बाद एक खोलेंगे।
तो स्क्रू को धीरे धीरे हमको खोलना है, डिस्प्ले कवर खोलना है, क्योंकि हमको सामने का जो फ्रंट कवर है उसको खोलना है। डिटर्जेंट बॉक्स को भी निकालना है। कहीं पे अगर स्क्रू पे रस्ट आ जाए तो उसको, उस केस में हमको एंटी रस्ट जो है वो यूज़ करना है, डब्ल्यू डी फोर्टी या एंटी रस्ट यूज़ करना है। फ्रंट का जो कवर है इसका और जो हाँ जहाँ पे ड्रेन है हमारा वहाँ पे भी स्क्रू है, स्क्रू को निकालेंगे। नीचे जो है फ्रंट कवर का नीचे भी तीन स्क्रू होगा, इस स्क्रू को भी हमको निकालना है। तीन या चार स्क्रू होगा जो, उसको हमको धीरे धीरे निकालना है, मशीन को थोड़ा सा टिल्ट करके। उसके बाद हमको गैस्केट को भी निकालना है। गैस्केट को निकालने के लिए फर्स्ट स्क्रू खोलेंगे, उसका रिंग को निकालेंगे और गैस्केट को हम धीरे धीरे अंदर की तरफ दबा देंगे। फ्रंट कवर से उसको अलग कर देंगे और फ्रंट कवर को हमको निकालना है। तो इसको फ्रंट कवर जो है इसको थोड़ा सा ऊपर की तरफ करके सामने की तरफ खींचने से फ्रंट कवर जो है वो पूरा बाहर आ जाएगा। इसके बाद जो आउटर टब का जो काउंटर पार्ट होता है, काउंटर वेट होता है, इसको हम धीरे धीरे एक एक करके निकालना पड़ेगा। जितना सारा बोल्ट है उसको सारा धीरे धीरे निकालना है और उसके बाद जो काउंटर वेट है सामने की तरफ उसको निकालना है मेरे को, नहीं तो आउटर टब का जो फ्रंट कवर है वो नहीं खुलेगा। और ड्रम चेंज करने के लिए वो खोलना ज़रूरी होता है। तो काउंटर वेट जो है उसको हमने निकाल दिया। तो इसके बाद जो हमारा आउटर टब का जो फ्रंट कवर होता है उसको हमको निकालना है, इनर ड्रम को निकालने के लिए। तो इसमें चारों तरफ नट से लगा हुआ है, उसको एक एक करके आपको खोलना पड़ेगा सारा। और फिक्स करने के टाइम भी ये आपको ध्यान में रखना है कोई भी नट मिस ना हो, फिर नहीं तो आपका वाटर लीकेज का प्रॉब्लम आ जाएगा।
तो ऐसे हम धीरे धीरे जो आउटर टॉप जो है उसका जो फ्रंट फ्रेंच होता है उसको हम निकाल देंगे। तो ये हमारे सामने अभी इनर टॉप दिख रहा है, तो हमको फिर इनर टॉप को निकालना है। हमने मोटर पहले ही निकाल दिया, अभी ड्राम को और धीरे धीरे हमको सामने की तरफ खींचना है तो मेरा इनर ड्राम जो है वो निकाला जाएगा। तो यहाँ पे मेरे को सामने में दिख रहा है जो रिंग दिख रहा है और अंदर में हमारा बियरिंग भी दिख रहा है। तो हम अगर उसको हाथ से दिखे देंगे, ठीक है। अगर ये जो हमारा इनर टॉप का चारों तरफ जो ट्राइपॉड होता है ये अगर देख लेंगे, चेक कर लेना है, ये अगर ख़राब हो जाता है तो उसको भी हमको ड्राम को भी चेंज करना है। तो बियरिंग को इधर हम हाथ से धीरे धीरे घुमाएंगे तो यहाँ से भी हमको हल्का हल्का नॉइज़ मिलेगा। फिर जो पहले जो बाहर साइड का जो हमारा बियरिंग है उसको निकालना है, तो हम चीज़ल का यूज़ कर सकते हैं इसमें, लेकिन चीज़ल जो है ज़्यादा शार्प नहीं होना चाहिए। और इस हिसाब से अंदर की तरफ जो बियरिंग है उसको भी हमको निकालना है ऑयल सील के साथ। ऑयल सील को पहले ऑयल सील वैसे ही आ जाएगा बाहर। उसके बाद हमको साफ कपड़ा से अंदर की तरफ साफ कपड़ा से अच्छी तरह से क्लीन कर लेना है। हो सके तो कपड़ा के साथ हम कुछ कोलिन वगैरह दे के भी उसको पूरा क्लीन करने करना है ताकि अंदर में कुछ भी कचरा या कुछ डस्ट वगैरह ना रहे, क्योंकि वहाँ पे मेरे को नया जो बियरिंग है उसको फिक्स करना है। तो अभी अंदर पूरा साफ दिख रहा है, ठीक है। तो पहले हमने यहाँ पे ग्रीसिंग करना है अच्छी तरह से। ग्रीसिंग करने के बाद ही हमको बियरिंग फिक्स करना है। हमको देख ले देख के फिक्स करना है। बियरिंग जो है एक छोटा होता है एक बड़ा होता है, और ये हमारा ऑयल सील होता है। ऑयल सील जो होता है बियरिंग के अंदर में पानी जाने से रोकता है इसको। तो फर्स्ट हम जो बियरिंग है बाहर की तरफ जो बियरिंग है उसको लगाएंगे। तो बियरिंग के ऊपर कुछ डायरेक्टली कुछ किसी चीज़ से ठोकना नहीं है। अगर आप लकड़ी का यूज़ कर सकते हो या जो पुराना वाला जो बियरिंग है उसको रख के आप चारों तरफ धीरे धीरे उसको ठोकना है, ताकि वो एकदम पूरी इवनली, मतलब किसी तरफ टेढ़ा ना हो, एकदम स्ट्रेट बियरिंग फिक्स हो जाए। उसके बाद अंदर की तरफ जो बियरिंग है सेम उसी हिसाब से आपको धीरे धीरे उसको लकड़ी से या जो हमारा पुराना बड़ा बियरिंग था वो उसके ऊपर रख के धीरे धीरे चारों तरफ एक एक करके उसको धीरे धीरे ठोकना है ताकि बियरिंग अंदर में पूरा बैठ जाए। और फिर आपको हाथ से कंफर्म कर लेना है कि बियरिंग पूरा बैठ गया, वहाँ पे कुछ और उसके बाद फिर आपको ऑयल सील को अच्छी तरह से बैठ बैठा के लकड़ी से हल्का हल्का ठोकना है ताकि ऑयल सील भी वहाँ पे पूरा अच्छी तरह बैठ जाए और पानी लीकेज ना हो। ठीक है, तो हमको देख लेना कि हाँ पूरा इवन है, वो बाहर की तरफ अंदर की तरफ उठा हुआ नहीं है, मतलब मेरा ऑयल सील और बियरिंग पूरी अच्छी तरह फिक्स हो गई। जो मेरा नया ड्राम है उसमें भी सैप जो है वहाँ पे मेरे को अच्छी तरह से एक बार ग्रीसिंग कर लेना है। और फिर नया वाला जो ड्राम है उसको अंदर की तरफ से उसको पुश करके घुसा देना है जितना हो जाए। फिर पीछे मेरा ये बियरिंग का सैप, ड्राम का सैप दिख रहा है, यहाँ पे मेरा जो स्टेटर है वो फिक्स होगा। और फ्रंट जो फ्रेंच है, ठीक है, जो हमारा आउटर टॉप का जो फ्रंट फ्रेंच है उसको हम अभी फिक्स करना है। एक बार मार्क कर लेना है कौन सा स्क्रू कहाँ पे बैठ बैठेगा, उस हिसाब से जितना स्क्रू था सब स्क्रू को धीरे धीरे आपको एक एक करके सबको पूरा टाइट करना है। कहीं पे अगर लूज रह जाएगा तो वहाँ से फिर पानी लीकेज का चांसेस आ जाएगा। ड्राम को हम हाथ से घुमा के थोड़ा देख लेंगे कि कहीं पे टच नहीं हो रहा है वो प्रॉपरली गैसकेट में, सामने गैसकेट में या सामने जो फ्लेंच है उसमें टच नहीं हो रहा है, ये भी हमको कंफर्म कर लेना है, नहीं तो बाद में फिर दोबारा हमको खोलना पड़ेगा ड्राम को प्रॉपरली फिक्स करने के लिए। ये जो है पुराना बियरिंग आप देख सकते हैं कि इसके अंदर पानी घुस गया था, जिसके चलते थोड़ा रस्टिंग भी आ गया था, इसके चलते नॉइज हो रहा था। तो फ्रंट फ्रेंच जो है इसको आपको ऊपर नीचे side left side right side चारों तरफ आपको जितना सारा नाट है सबको अच्छी तरह से टाइट करना, कोई भी लूज नहीं छोड़ना, नहीं तो वहाँ से फिर बाद में पानी लीकेज होने का प्रॉब्लम आ जाएगा। सामने का जो कवर है उसको फिर हमको लगाना है और यहाँ पे देखिए ग्रुप किया हुआ है, ठीक है, तो ग्रुप के अंदर घुसवा के इसको थोड़ा सा डाउन करने से वो प्रॉपरली फिक्स हो जाएगा। चैनल किया हुआ है सामने का जो कवर है। तो पहले हम क्या करेंगे, जो हमारा काउंटर वेट जो हमने खोला था उसको हमको प्रॉपरली फिक्स कर देना है और इसको अच्छी तरह से टाइट करना है। लूज रहने से फिर क्या होगा, बाद में वाइब्रेशन का नॉइज आने का चांसेस रह जाएगा। तो कोई भी नट ना छोड़े, बोल्ट सबको प्रॉपरली इक्वली सबको टाइट देना है।
लास्ट में एक बार देख लेना कि सारा जितना सारा बोल्ट है सारा इक्वली टाइट हुआ है। उसके बाद हम जो स्टेटर है स्टेटर को फिक्स करेंगे और लगाने के टाइम हमको ध्यान में रखना है कि कनेक्शन में कोई गड़बड़ी नहीं होना चाहिए। जो येलो, रेड और ब्लू जो जहाँ पे लगा हुआ था वहीं पे मेरे को लगाना है, फिक्स करना है। और चारों जो बोल्ट है इसको मेरे को ये दस नंबर का आता है, चारों को इक्वली मेरे को बैठाना है और इक्वली टाइट करना है। ये भी अगर लूज रहेगा फिर भी आप लोग को नॉइस या वाइब्रेशन का प्रॉब्लम बाद में आने का चांसेस रह जाएगा। तो चारों जो बोल्ट है हमने टाइट दे दिए। फिर इसके बाद हमको यहाँ पे ड्राम के साथ जो रोटर है रोटर को फिक्स करना है। तो हमारा जो डीडी मोटर होते हैं तो यहाँ पे रोटर जो होता है ड्राम के साथ डायरेक्टली फिक्स होता है, ठीक है। तो यहाँ पे ड्राम का सेप्ट हमको दिख रहा है और उससे पहले जब रोटर हम फिक्स करेंगे उसके पहले उसके अंदर अच्छी तरह साफ कचरा से उसको साफ कर लेना है। अंदर कुछ कच्चा वगैरह कुछ रहेगा तो फिर वहाँ से नॉइज़ होगा या बाद में मोटर ख़राब होने का भी चांसेस रह जाएगा। तो जैसे मैंने बताया कि ये पंद्रह नंबर गोटी लगता है, अभी मेरे को क्लॉकवाइज इसको घुमा के टाइट देना है और इसको हमेशा अच्छा वाला आपको गोटी और रैचेट यूज़ करना है। गोटी अगर ख़राब होगा तो उस केस में वहाँ पे जो बोल्ट है वो ख़राब हो जाएगा और टोटल मशीन आपका डैमेज हो जाएगा। ये चीज़ आपको ध्यान में रखना है। फिर सामने का फ्रंट कवर हम फिक्स करेंगे तो लेकिन हमको ड्रेन भी क्लीन करना है। ये हम फ्रंट कवर लगाने से पहले भी कर सकते हैं और फ्रंट कवर लगाने के बाद भी। बेहतर है कि आप फ्रंट कवर जो है उसको लगाने से पहले भी आप ड्राम को, ड्रेन को एक बार अच्छी तरह क्लीन कर लें, क्योंकि ड्रेन के अंदर बहुत सारा कचरा फंसा होता रहता है, ठीक है, जिसके लिए कस्टमर को हमको गाइड करना चाहिए हमेशा जब भी हम सर्विस कॉल में जाए या डेमो कॉल में जाए, क्योंकि कस्टमर प्रॉपरली ड्रेन को क्लीन नहीं करेगा तो बाद में हमको प्रॉब्लम आ सकता है। तो धीरे धीरे हम सारा जैसे हम स्क्रू को खोले थे एक एक करके सबको हम फिक्स करेंगे। और जैसे मैंने बताया था उस हिसाब से मेरे को एक बार ड्रेन खोल के चेक कर लेना कि ड्रेन साफ है या क्लीन है कि नहीं, ठीक है। जैसे यहाँ पे बहुत सारा कुछ फंसा हुआ रहता है जो कस्टमर का मिसयूज़ की वजह से होता है, जो हमको बार बार कस्टमर को कोई भी सर्विस कॉल में या डेमो कॉल में कस्टमर को गाइड करना चाहिए। तो इसके वजह से ड्रेन प्रॉपर नहीं होता है, जिसके चलते आपका मशीन में एरर आ जाता है और मशीन प्रॉपरली साफ भी नहीं कर पाता।
ड्रेन फिल्टर को फिर हमको साफ पानी के अंदर अच्छी तरह से क्लीन करना है और उसके बाद अंदर जो है ड्रेन पंप उसको भी हमको अच्छी तरह से क्लीन करके थोड़ा सा पानी डाल के उसको क्लीन कर लेना है। उसके बाद फिर इनको दोबारा अच्छी तरह से फिक्स कर देना है ताकि बाद में ड्रेन रिलेटेड कुछ भी प्रॉब्लम्स ना आए। तो धीरे धीरे हम सारा चीज़ को फिक्स करेंगे। जो कवर हमने खोले थे, डिस्प्ले, टॉप कवर, गैस्केट को अभी हमको फिक्स करना है। उसके चैनल के अंदर गैस्केट को इक्वली पहले फिक्स करके बैठाना है और देखना है कि ड्रम अंदर कहीं पे टच हो रहा है कि नहीं हो रहा है। तो गैस्केट को आउटर कवर के साथ हम चैनल में पूरा बैठा देंगे और उसके बाद जो हमारा रिंग होता है रिंग को फिक्स कर देंगे ताकि गैस्केट कोई लीकेज ना रहे। तो ये जो रिंग है अभी थोड़ा दूसरा तरह का रिंग भी आता है, तो रिंग को हमको इक्वली धीरे धीरे बैठा के गैस्केट को पूरा फिक्स कर देना ताकि पानी लीकेज ना हो। तो रिंग को फिर आप फिक्स कर दो स्क्रू से। तो मशीन मेरा रेडी हुआ है। फिर हम देखेंगे एक बार इसमें से कोई साउंड आ रहा है या नहीं आ रहा है, ठीक है। लेकिन और एक चीज़ हमको जो फिल्टर है उसको भी एक बार खोल के साफ़ करके क्लीन कर लेना है। जो हमारा इनलेट वाल्व होता है उसमें भी कचरा आ जाता है, फिल्टर ब्लॉक हो जाता है, उसको खोल के हमको साफ़ कर लेना है, ठीक है। मशीन को फाइनली रेडी करने से पहले तो जैसे हमने दिखाया साफ पानी से इसको क्लीन करना है, फिल्टर को उल्टा रख के, ताकि फिल्टर में जितना कचरा होगा वो निकल जाए। और उसके बाद आपको फिल्टर को लगा के मशीन को रेडी करना है। फिर आपको देख लेना है कि मशीन से कोई साउंड आ रहा है कि नहीं। तो अभी हम देख सकते हैं कि पहले जितना साउंड आ रहा था अभी क्या है कि वो साउंड मेरा ख़त्म हो गया। तो ये बियरिंग का प्रॉब्लम था, इस हिसाब से हमको ड्राम या बियरिंग फ्रंट लोड में ऐसे हमको चेंज करना है।
दोस्तों उम्मीद करता हूँ कि जो प्रोसेस मैंने बताया, ठीक है, तो ड्राम या बियरिंग अगर कभी चेंज करना है फ्रंट लोड वॉशिंग मशीन में, कैसे स्टेप बाय स्टेप सबको वो चीज़ को करना है, ठीक है। तो आगे फील्ड में भी जब कभी आप ये सब प्रॉब्लम फेस करें तो इस हिसाब से स्टेप बाय स्टेप इसको चेक करें और उसके बाद ही इसको स्टेप बाय स्टेप जैसे मैंने मैंने बताया उस हिसाब से इसको स्टेप और प्रोसेस से आप इसको ट्रीटमेंट करें, ठीक है। Okay, thank you.